आपने भी ज़रूर सुना होगा कि आ, क्यों नहीं आसमान में सुराग हो सकते हैं, तबीयत से एक पत्थर तो उछाल के देखिए। बिल्कुल उसी अंदाज में Bihar और देश की राजनीति में कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं जिसको लेकर के अब चर्चाएं शुरू हो गई हैं। चर्चा तो इस बात की जो गंभीरता से शुरू हो गई है कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बन जाएंगे। लगातार भारतीय जनता पार्टी को हड़काने जैसा शब्द है ये, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि अभी तो कोई वैकेंसी नहीं है और उन्हीं के साथ गठबंधन में रह करके जिस तरह से जदयू ने लगातार मुहिम शुरू कर दिया है कि नीतीश कुमार में प्रधानमंत्री बनने की सारी काबिलियत है, उनमें और उनसे बेहतर इस देश में और कौन है। इस बात को लेकर के जब तक बातें आम जदयू के कार्यकर्ता पदाधिकारी कह रहे थे तब तक बातें समझ में आ रही थी कि चलिए उनकी मंशा है, वो चाहते हैं कि उनके जो नेता हैं वो प्रधानमंत्री बन जाए। लेकिन अब इस बात को लेकर के नीतीश कुमार के करीबी और खुद को कभी मुख्यमंत्री के दावेदार रखने वाले लोग, प्रधानमंत्री तक की सोच रखने वाले लोग जब कहने लगे तो बात गंभीरता से सोचनी पड़ती है। जैसा आपने सुना ही कि उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि नीतीश कुमार में सारी क्षमताएं हैं प्रधानमंत्री बनने की, बस हम वेट एंड वॉच कर रहे हैं। इसी तर्ज पर श्रवण कुमार ने भी कहा कि प्रधानमंत्री तो हम बन जाएं, क्योंकि नीतीश कुमार इतनी अच्छी छवि और किसकी है, बेदाग छवि के हैं, सारे लोग उनको पसंद भी करते हैं, लेकिन संख्या बल हमारे पास नहीं है। लेकिन अब इस बात से आगे एक स्टेज बढ़ गया है। नए नए अध्यक्ष बने ललन सिंह, जो कि नीतीश कुमार के बहुत करीबी हैं, जब उनसे इस विषय पर बात की गई तो उन्होंने भी साफ तौर पे कहा कि इस देश में सबसे ज़्यादा स्वीकार्यता अगर किसी नेता की है तो वो है नीतीश कुमार। अब इस बात को बड़ी बारीकी से आप समझिएगा कि उन्होंने कहा कि इस देश में सबसे ज़्यादा स्वीकार्यता जिस नेता की है वो नीतीश कुमार हैं। विपक्ष या इस देश के किसी भी राजनीतिक दल से आप पूछें तो सबसे पहला नाम उनके नज़र में और उनके इशारे में नीतीश कुमार का है। लेकिन उन्होंने एक मजबूरी बताई, वो मजबूरी क्या है हम आपको बता रहे हैं। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि जिस तरह से ललन सिंह ने स्पष्ट तरीके से कहा है कि अब वो Bihar से बाहर इस देश के अलग-अलग राज्यों में अपनी जड़ें गहराई से लगाने के लिए तैयार हो गए हैं। देश भर में वो अपनी पार्टी का विस्तार करेंगे, नए लोगों को जोड़ेंगे और फर्स्ट लाइन के बाद सेकंड लाइन के नेता तैयार करेंगे। आपको याद होगा कि संपादक नमन मिश्रा जी इस बात को लगातार कहते रहे हैं कि देश की एक पार्टी है जदयू, जिसमें सेकंड लाइन के नेताओं की भारी कमी है।
दूर दूर तक नजर नहीं आते हैं और नीतीश कुमार तक ही ये पूरा सीमित रह जाता है। लेकिन अब शायद ये बातें जदयू को समझ में आ गई है और वो सेकंड लाइन के नेता तैयार करने शुरू कर चुके हैं। इसी कड़ी में आपने देखा होगा उपेंद्र कुशवाहा और उमेश कुशवाहा राज्य का भ्रमण कर रहे हैं और वहीं देश का भ्रमण करने के लिए अब योजना बना रहे हैं ललन सिंह। ललन सिंह ने कहा कि जिम्मेवारी कोई बड़ी नहीं है, मुझे इस बात की खुशी है कि मुझे ये जिम्मेवारी मिली है, संगठन और पार्टी दोनों को मजबूत करूंगा, पुराने लोगों को जोड़ूंगा, पुराने लोगों से राय मशवरा करूंगा, उनका आशीर्वाद और उनके अनुभव का फ़ायदा उठाऊंगा और नए लोगों को जिम्मेवारियां दूंगा। इसी कड़ी में उन्होंने कहा कि हमारे पास चूंकि अभी संख्या बल नहीं है, वरना प्रधानमंत्री के सबसे सशक्त दावेदारों में नीतीश कुमार का नाम सबसे ऊपर है। उन्होंने साफ तौर पे इशारा किया है कि इस देश में सबसे ज़्यादा चर्चा अगर किसी को प्रधानमंत्री बनाने की है तो वो नीतीश कुमार हैं। कई राष्ट्रीय दल हैं, कई क्षेत्रीय दल हैं जो नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। एक तरफ सिलसिला चल रहा है तीसरे मोर्चे को बनाने की, दूसरी तरफ इशारा कर दिया है कहीं ना कहीं जदयू ने कि महागठबंधन किसके प्रयास से बना था। नीतीश कुमार ने ही महागठबंधन नाम दिया था और इसे बनाने का प्रयास किया था। अब जब तीसरे मोर्चे की कवायद शुरू हो गई है, लगातार मुलाकात का दौर है, यहाँ तक कि लालू प्रसाद भी एक्टिव हो गए हैं। और जब लालू प्रसाद नीतीश कुमार पर सवाल पूछा जाए और ये कहें कि छोड़िए इस सब बात को, और वहीं अगर ललन सिंह से भी पूछा जाए कि लालू प्रसाद के बारे में आपका क्या ख्याल है, वो भी एक गठबंधन बनाने जा रहे हैं, तो कहें कि छोड़िए इस बात को, यानी दोनों की बातें बहुत मिलती जुलती है। क्या इस देश और Bihar में एक बड़े परिवर्तन की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है? क्या भारतीय जनता पार्टी की बेचैनी इसी बात की है? लगातार रोज के रोज पटना में अपने राष्ट्रीय कार्यालय या कहा जाए तो क्षेत्रीय कार्यालय या जो भी कह लीजिए आप, भारतीय जनता पार्टी अपने कार्यालय में रोज मंत्रियों को और वरिष्ठ नेताओं को बैठा करके मीडिया का ट्रायल कर रही है और नीतीश कुमार के साथ साथ विपक्ष पर हमलावर है। रोज नई नई बातें कही जा रही हैं, इसका मतलब कुछ तो है जिसकी पर्देदारी है। क्या बदलने वाला है सब कुछ इस देश और Bihar में? इंतज़ार कीजिए, हम भी इंतज़ार कर रहे हैं, हमारी तो नज़र बनी हुई है पूरे खबर पर, छोटी बड़ी हर घटना पर आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।